कुंज बिहारी श्री हरिदास, राधे राधे। ये जो है ज्येष्ठ मास की जो कल मावस आ रही है, यानी कि सोमवार को, वो उसे कहते हैं बड़ मावस। और कल जो है सोमवती मावस भी है। तो जो है हर साल ज्येष्ठ मास की अमावस्या को जो है सुहागिन महिलाओं द्वारा जो है ये व्रत मनाया जाता है, वट सावित्री व्रत का पर्व मनाया जाता है। और व्रत वृक्ष की जड़ों में ब्रह्मा और तने में भगवान विष्णु और डालियों और पत्तियों में भगवान शिव का निवास स्थान बताया गया है। इस व्रत में जो है महिलाएं वट वृक्ष की पूजा करती हैं और सती सावित्री की कथा सुनने और वाचन करने से सौभाग्यवती महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तो ये जो आपको कथा है ये मैं श्रवण करा रही हूँ कि जो ये वट सावित्री की कथा है ये आपको सुना रही हूँ। भद्र देश के जो राजा थे, जो जिनका नाम था अश्वपति, और भद्र देश के राजा अश्वपति जो थे उनके कोई संतान नहीं थी। तो उन्होंने संतान प्राप्ति के लिए मंत्रोच्चारण के साथ प्रतिदिन एक लाख आहुतियाँ दी और 18 वर्षों तक उन्होंने यह क्रम जारी रखा। इसके बाद उन्हें सावित्री देवी ने प्रकट होकर वर दिया कि राजन, तुझे एक तेजस्वी कन्या पैदा होगी। इसके बाद सावित्री देवी ने उन्हें एक कन्या प्रदान करी। सावित्री देवी की कृपा से जन्म लेने के कारण उस कन्या का नाम सावित्री रखा गया। कन्या बड़ी होकर बेहद रूपवान हुई। योग्य वर न मिलने की वजह से सावित्री के पिता जो थे वो दुखी हो गए, क्योंकि उनकी कन्या बहुत ही रूपवती थी और उसके बराबर किस कोई गुणवान वर उन्हें मिल ही नहीं रहा था। तो सावित्री जो थी वो जाकर तपोवन में भटकने लगी। तो वहाँ पर साल्व देश के राजा ध्रुवसेन रहते थे, जिनका कि राज्य किसी ने छीन लिया था, और उनके पुत्र सत्यवान को देखकर सावित्री ने पति के रूप में उनका वरण कर लिया। ऋषि राज नारद को जब यह बात पता चली तो वह राजा अश्वपति के पास पहुंचे और कहा कि हे राजन, यह आप क्या कर रहे हैं? अब सत्यवान गुणवान है, धर्मात्मा है और बलवान भी है, पर उसकी आयु जो है वो बहुत छोटी है और वह अल्पायु है। एक वर्ष बाद ही उसकी मृत्यु हो जाएगी। ऋषिराज नारद जी जो थे उसकी बात सुनकर राजा अश्वपति घोर चिंता में डूब गए। सावित्री ने उनसे कारण पूछा तो राजा ने कहा कि बेटी, तुमने जिस राजकुमार को अपने वर के रूप में चुना है वह अल्पायु है, तुम्हें किसी और को अपना जीवन साथी बनाना चाहिए। इस पर सावित्री ने कहा कि पिताजी, आर्य कन्याएं अपने पति का एक बार ही वरण करती हैं, राजा एक बार ही आज्ञा देता है और पंडित भी एक ही बार प्रतिज्ञा करते हैं और कन्यादान भी एक ही बार होता है। इस पर सावित्री ने कहा कि पिताजी जो है मैं अपना वर जो है इन्हें चुन चुकी हूँ और उसके बाद मैं अब नहीं बदल सकती। तो सावित्री हट करने लगी और बोली, मैं सत्यवान से ही विवाह करूँगी। तो राजा अश्वपति ने सावित्री का विवाह सत्यवान से करवा दिया। सावित्री अपने ससुराल में पहुंचते ही सास ससुर की सेवा करने लगी। समय बीतता गया। नारद मुनि ने सावित्री को पहले ही सत्यवान की मृत्यु के दिन के बारे में बता दिया था। वह दिन जैसे जैसे करीब आने लगा, सावित्री अधीर होने लगी। उन्होंने तीन दिन पहले से ही उपवास शुरू कर दिया और नारद मुनि द्वारा कथित निश्चित तिथि पर पितरों का पूजन किया। हर दिन की तरह सत्यवान उस दिन भी जंगल में लकड़ी और जब वो जंगल में गए तो सावित्री भी उस दिन साथ में ही हट करके जंगल में चली गई। जंगल में पहुंचकर सत्यवान जी जो थे वो लकड़ी काटने लग गए और जैसे ही वो एक पेड़ पर चढ़े तभी उनके सिर में तेज दर्द होने लगा और दर्द से व्याकुल होकर सत्यवान जी पेड़ से नीचे उतर गए। सावित्री ने अपना भविष्य समझ गई। सत्यवान के सिर को गोद में रखकर सावित्री सत्यवान का सिर सहलाने लगी। तभी वहाँ पर यमराज आते दिखाई दिए। यमराज अपने साथ सत्यवान को ले जाने लगे। सावित्री भी उनके पीछे पीछे चल पड़ी। यमराज ने सावित्री को समझाने की कोशिश की कि यही विधि का विधान है, लेकिन सावित्री नहीं मानी। सावित्री की निष्ठा और पतिपरायणता को देखकर यमराज ने सावित्री से कहा कि हे देवी, तुम धन्य हो, तुम मुझसे कोई भी वरदान मांगो। सावित्री ने पहला वरदान जो था उनसे ये मांगा कि मेरे सासुर वनवासी हैं और अंधे हैं, इसलिए आप उन्हें दिव्य ज्योति प्रदान करें। तो जब यमराज जी ने कहा कि ऐसा ही होगा और जाओ, अब लौट जाओ, लेकिन सावित्री अपने पति सत्यवान के पीछे पीछे चलती रही। यमराज ने कहा, देवी तुम वापस जाओ। सावित्री ने कहा, भगवान मुझे अपने पति देव के पीछे पीछे चलने में कोई परेशानी नहीं है, पति के पीछे चलना ही मेरा कर्तव्य है। यह सुनकर उन्होंने फिर से उसे एक और वर मांगने को कहा। सावित्री बोली, हमारे ससुर का राज्य छिन गया है, उसे पुनः आप वापस दिला दें। यमराज ने सावित्री को यह वरदान भी दे दिया और कहा कि अब तुम लौट जाओ, लेकिन सावित्री पीछे पीछे चलती रही। यमराज ने सावित्री को तीसरा वरदान मांगने को कहा। इस पर सावित्री ने सौ संतान और सौभाग्य का वर मांगा। यमराज ने भी इसका वरदान उन्हें दे दिया। यमराज ने जब सावित्री जी को तीसरा वरदान मांगने को कहा तो सावित्री जी ने जब सौ संतानों का अखंड वरदान मांगा और अपना अखंड सुहाग मांगा तो सावित्री जी से जब यमराज ने जब वरदान दे दिया तो उन्होंने कहा कि मैं एक पतिव्रता स्त्री हूँ और आपने मुझे पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया है। यह सुनकर यमराज को सत्यवान के प्राण छोड़ने पड़े और यमराज अंतर्ध्यान हो गए और सावित्री उसी वटवृक्ष के पास आ गई जहाँ पे उसके पति का मृत शरीर पड़ा था। तो सत्यवान जी जीवित हो गए और दोनों खुशी खुशी अपने राज्य की ओर चल पड़े। दोनों जब घर पहुँचे तो देखा कि माता पिता को भी दिव्य ज्योति प्राप्त हो गई है। इस प्रकार सावित्री सत्यवान चिरकाल तक राज्य सुख भुगत रहे। अतः पतिव्रता सावित्री के अनुरूप ही प्रथम अपने सासु ससुर का उचित पूजन करने के साथ ही अन्य विधियों को भी हमें करना चाहिए। और वट सावित्री व्रत करने से और इस कथा को सुनने से उपवासक को अखंड सौभाग्य का वर प्राप्त होता है। वट सावित्री व्रत के दिन हमें क्या कहते हैं, वट वृक्ष की पूजा करनी चाहिए और जो भी हम उन्हें भोग लगाते हैं, जैसे कि खरबूजा, आम, केला वगैरह जो भी हम उन्हें भोग लगाते हैं वो हमें खुद भोग में प्रसाद को पाना चाहिए। और कहते हैं कि जिस दिन जो भी स्त्री अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती है उसका सौभाग्य अखंड रहता है। और ये थी वट सावित्री की कथा। आपको ये अगर समझ पसंद आई हो तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कुंज बिहारी श्री हरदास, राधे राधे। आपको वट सावित्री व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं।